सबसे पहले तो आप इस वीडियो को अच्छे से ऑब्जर्व कीजिए। इस वीडियो के अंदर दिखाया गया है कि एक फीमेल डॉग है जो कि labour pain में है। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि labour pain in female dog क्या होता है, बेसिकली क्या क्या सिम्टम नजर आते हैं जब लेबर में होती है आपकी जो डॉग, आपकी फीमेल डॉग labour pain के अंदर होती है, कौन कौन से सिम्टम आपको पहले ही नजर आ जाएंगे। तो बेसिकली अगर मैं बात करता हूं labour pain की, तो बड़े ही ध्यान से आपको एक एक चीज़ों को ऑब्जर्व करना है। तो अगर मैं बात कर रहा हूं labour pain की, तो ये labour pain kya hota hai? ये labour pain वो पेन होता है जिस टाइम आपके फीमेल जो डॉग है पपीज को जन्म देती है या वो पार्चुरेट करती है, वेल्पिंग के जो टाइम जो होता है बेसिकली, तो उसको हम बोलते हैं labour pain. अब जैसे आपकी फीमेल प्रेग्नेंट है, आपकी फीमेल के एब्डोमिनल कैविटी के अंदर पपीज हैं, छोटे-छोटे बेसिकली जो बच्चे हैं, तो वो जिस टाइम पैदा होने होते हैं, सिंपल लैंग्वेज बता रहा हूँ, बिल्कुल भी डिफिकल्ट यूज नहीं करूंगा कोई भी ऐसा वर्ड। अगर वो जिस टाइम पैदा होने होते हैं तो उस टाइम का जो पेन है वो labour pain कहलाता है। अब ये जो labour pain है डिलीवरी से कितने समय पहले हो, स्टार्ट हो जाता है। बेसिकली अगर मैं बात करता हूँ नॉर्मल, अगर हम देखें तो 48 आवर से 72 आवर्स पहले आपकी फीमेल के अंदर ये जो पेन है, labour pain है, स्टार्ट हो जाता है। तो आपको पता चल गया कि labour pain होता क्या है और कितने टाइम में ये स्टार्ट होता है। अब मैं बात करूंगा कि फीमेल के अंदर कौन-कौन से सिम्टम्स नजर आते हैं जब वो labour pain में होती है। ठीक है, बड़े ध्यान से सुनना है आपको। सबसे पहले तो आपकी फीमेल नेस्टिंग करेगी। नेस्टिंग का मतलब क्या होता है, एक ऐसा कॉर्नर बनाएगी जहां पे वो अपने बच्चों को जन्म दे सके, जहां पे वो प्रोटेक्ट फील करे, कि उसे ये लगे कि मेरे बच्चे भी प्रोटेक्ट है यहाँ पे और मैं भी प्रोटेक्ट हूँ। सेकंड नंबर पे जो आपको साइज की अगर मैं बात बताता हूं, साइज आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा किसके अंदर, मैमरी ग्लैंड्स के अंदर। अगर सिंपल लैंग्वेज में बात करूं तो जो निपल्स जो होते हैं फीमेल्स के, जो मैमरी जो ग्लैंड्स जो होते हैं, जहां से बेसिकली बच्चे जो पपीज हैं वो दूध पीते हैं, तो उसे हम मैमरी ग्लैंड्स बोलते हैं। बड़े ही सिंपल लैंग्वेज में आपको बता रहा हूं। थर्ड आपको सिम्टम ये देखने को मिलेगा, आपकी फीमेल का जो एब्डोमेन का जो रीजन होता है, अब एब्डोमेन क्या होता है, पेट वाला जो रीजन होता है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हार्ड हो जाएगा। जैसे आप टच करने की कोशिश करोगे आपको ये फील होगा कि काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो गया है। और फोर्थ नंबर पे एक इंपॉर्टेंट सिम्टम नज़र आता है, आपकी फीमेल लिकिंग करती है कहाँ पे, जेनाइटल एरिया पे। जेनाइटल एरिया वो एरिया होता है जो कि रिप्रोडक्शन से रिलेटेड होता है, रिप्रोडक्टिव पार्ट से रिलेटेड होता है। तो जो जेनाइटल जो एरिया होता है वहां पे आपकी फीमेल लिकिंग करना स्टार्ट कर देगी। और इस कंडीशन के अंदर, labour pain के अंदर आपकी फीमेल के अंदर थोड़ा एग्रेशन भी देखने को मिलेगा।
बड़ा ही ध्यान से ये बात देखनी है, एग्रेसिव भी हो जाएगी तो थोड़ा ध्यान रखना जब भी आप अपने फीमेल के पास जा रहे हो ना, तो थोड़ा ध्यान रखना है आपको, कहीं वो आपको बाइट वगैरह ना कर ले। एक पॉइंट और बताऊं आपको, सिंपैथी वाली बात बताता हूं। इस कंडीशन के अंदर आपकी जो फीमेल है आपकी उसे नीड होती है, यानी अगर मैं बात करता हूं आपकी फी, आपकी फीमेल डॉग की तरफ से, तो वो फील करती है योर नीड। अब मैं सिंपल सा इसको ये लिख रहा हूं कि your, your need feel करती है आपकी फीमेल डॉग, यानी उसे ये होता है कि मेरा जो ओनर है वो मेरे पास हो, तो आपको labour pain के टाइम आपकी फीमेल के पास होना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा, आपको care करनी पड़ेगी अपनी फीमेल डॉग की, ठीक है। और सातवें नंबर पे आता है एनोरेक्सिया। अब ये एनोरेक्सिया मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है? एनोरेक्सिया का मतलब होता है लॉस ऑफ एपेटाइट। आपकी जो फीमेल है वो खाना पीना बिल्कुल बंद कर देगी, तो बेसिकली ये ऐसा एक सिम्टम है जो कि लॉस ऑफ एपेटाइट से भी रिलेटेड है। और आठवें नंबर पे आता है आपकी डॉग ना इसमें शिवरिंग भी कर सकती है, तो घबराने वाली बात नहीं है। आपकी फीमेल शिवर कर रही है, कहीं आप डर जाओ और कोई भी मेडिसिन वगैरह उठा के अपनी फीमेल को दे दो, मत देना, ठीक है, इफेक्ट हो सकता है उसका, बच्चों के ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है। नाइन्थ नंबर पे आता है आपकी जो फीमेल का जो बॉडी का जो टेम्परेचर है वो ड्रॉप डाउन हो जाएगा, ठीक है, यानी ड्रॉप डाउन तो उसको शिवरिंग तो तभी हो रही है जब वो टेम्परेचर कम हुआ है। और एक सिम्टम और है जो कि एक मेजर एक सिम्टम है, लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि इस शिवरिंग के अंदर बॉडी टेम्परेचर जब डाउन जाएगा तो कोई मेडिसिन वगैरह ला के बाहर से अपनी फीमेल को देना मत, ठीक है, ये नॉर्मल है, इस कंडीशन के दौरान ऐसा होता ही है, labour pain के दौरान ये कंडीशन आती है। दसवें नंबर पे आपकी फीमेल को वॉमिटिंग भी हो सकती है। labour pain के टाइम अगर आपकी फीमेल को वॉमिटिंग हो रही है तब भी घबराने वाली बात नहीं है। कहीं आपको मेडिसिन आती है मार्केट के अंदर वॉमिटिंग के लिए, बेसिकली एमसेट वगैरह, ओंडासेट्रो नाम से जो साल्ट जो आता है, कहीं आप वो लाके अपनी फीमेल को देना स्टार्ट कर दो, ऐसा मत करना, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है बिकॉज आपकी जो फीमेल है वो ये चीज़ें जो है सारी की सारी नेचुरल है। आपकी फीमेल को कोई मेडिसिन की नीड नहीं है, आपकी फीमेल को एक अच्छे वेटनरी डॉक्टर की नीड है, आपकी नीड है बिकॉज आप एक ओनर हो, तो वो एक रिक्वेस्ट करती है आपसे कि आप उसके पास रहो। तो यही बात है, ये जो सिम्टम्स है ना आपको labour pain के अंदर देखने को मिलेंगे। और जो लेबर जो पेन है 28 घंटे से 72 घंटे तक, यानी बेसिकली बात कर सकते हैं पार्चुरेशन से पहले इतने टाइम के अंदर ये पेन स्टार्ट हो जाता है। तो घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। और जैसे मैंने स्टार्टिंग में जो वीडियो दिखाई थी वो जो केस था, अब अगर मैं उस केस की बात करता हूं तो उस केस के अंदर आपको इसमें से कम ही सिम्टम देखने को मिलेंगे, मात्र 4 या 5 सिम्टम देखने को मिलेंगे। बिकॉज उस केस के अंदर जो बच्चे जो हैं बेसिकली जो फिटसेस जो हैं हमारे जितने भी जो एब्डोमेन के अंदर थे उनकी पोजीशन चेंज हो गई थी, यानी वो रोटेट हो गए थे, तो हम बोल सकते हैं कि एबनॉर्मलिटी आ गई थी। तो उस सिचुएशन के अंदर आपको स्वेलिंग भी नजर नहीं आएगी, तो वो आपको सिजेरियन के थ्रू ही अपने किसी नियर बाय अच्छे से वेट के पास जाके सिजेरियन सेक्शन करवाना है और वो उन बच्चों को निकलवा देना, जिससे आपकी फीमेल भी सेफ रहेगी और आपके पपीज भी सेफ रहेंगे।
तो मैं आशा करता हूं आज की जो हमने वीडियो बनाई आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी और जितनी भी मैंने नॉलेज दी है आपके तक पहुंच गई होगी। अगर आपके दिमाग के अंदर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, because the pet vision dogs और cats के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर videos आपके सामने लाता रहता है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।